Hello friends, Kadians kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही इजी वाली vanilla ice cream की रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रहे हैं और इसे बनाने के लिए बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स जो ऑलरेडी हमारे घर पे होते हैं उसी से ये बन जाएगी और बहुत ही इजी है। तो इसे बनाने के लिए हमने ले लिया है एक कप फुल क्रीम दूध और ये नॉर्मल टेम्परेचर पे है। और इसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें कोई लम्स ना रहे। और अब हम इसे कढ़ाई में उबाल लेंगे। तो मैंने कढ़ाई में इस मिक्सचर को डाल दिया है और मीडियम फ्लेम पे मैं इसे कंटिन्यूस स्टिर करते हुए इसे पकाऊंगी। तो ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे गाढ़ा होने लग गया है। कॉर्नफ्लावर हमारी आइसक्रीम को बहुत ही अच्छा टेक्सचर देता है। तो ये आप देख सकते हैं ये मिक्सचर अच्छा गाढ़ा हो चुका है अभी। तो इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसे बस दो मिनट हमें पका लेना है और ये दो मिनट में अच्छी तरीके से गाढ़ा हो जाता है। तो साइड्स को अच्छे से स्क्रेप करते हुए आप इसे मिक्स कर लें। और अब मैं इसमें डाल दूंगी आधा कप के करीब चीनी और जब तक चीनी अच्छी तरीके से डिज़ोल्व नहीं हो जाती है तब तक हम इसे चला लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही झटपट बनने वाली आइसक्रीम है, तो इसे बनाने में कोई बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लगते हैं, सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं और ये चीज़ें हमारे घर पे ऑलरेडी होती ही हैं। और गर्मियों में घर का बना हुआ कुछ tasty सा और चिल्ड मिल जाए तो मज़ा आ जाता है। तो ये आप देख सकते हैं चीनी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है और अब मैंने गैस का फ्लेम कर दिया है बंद और इस मिक्सचर को हमें ठंडा कर लेना है। तो पंखे के नीचे रख करके हम इसे ठंडा कर लेंगे और ये अच्छी तरीके से जैसे ये ठंडा होगा ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो अब मैं इसे एक मिक्सर जार में डाल दूँगी और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे मलाई। तो एक कप के करीब मलाई हम इसमें डालेंगे। तो घर के फ्रेश मलाई हम यूज़ कर रहे हैं, आप चाहें तो अमूल की जो फ्रेश क्रीम आती है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच डाल दिया है vanilla का एसेंस और इसे हम एक मिनट के लिए ब्लेंड कर लेंगे लो स्पीड पे। और ये आप देख सकते हैं ये कितना ज़बरदस्त टेक्सचर तैयार हो चुका है। और इस कंसिस्टेंसी में हम इसे एक डब्बे में डाल देंगे या फिर आपके पास अगर आइसक्रीम मोल्ड्स हैं तो आप उसमें भी इन्हें जमा सकते हैं। लेकिन मैं इसकी ज़बरदस्त आइसक्रीम बना रही हूँ, पॉप्सिकल नहीं बनानी है, तो इसलिए मैं इसे डाल दिया है मैंने इसे डब्बे में और इस पर फॉइल लगा करके और फिर हम इसका ढक्कन से कवर करेंगे ताकि इस पर आइस क्रिस्टल्स ना जमे। और हम इसे सात से आठ घंटे या फिर ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में रखेंगे ताकि अच्छे से जम जाए। और ये आप देख सकते हैं सात से आठ घंटे के बाद में मैं अभी निकाल करके आपको दिखा देती हूँ।
ये बहुत ही अच्छे से जम चुकी है, एकदम मार्केट स्टाइल की सॉफ्ट वाली आइसक्रीम बनी है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके लाइक करने से हमें बहुत सारा हौसला मिलता है और इस तरह की इजी वाली रेसिपीज़ बनाने का मन भी करता है। और ये देख सकते हैं आप कितनी सॉफ्ट और कितनी ज़बरदस्त बनी है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में आप शेयर कर सकते हैं इस इजी वाली रेसिपी को, और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ में शेयर करें। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी यूज़फुल लगी है तो लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, उसके बाद में घंटी को ज़रूर दबाएं। Thank you for watching, stay connected.